हर्याना के खेल युवा मामले मंतरी सरदार संदीफ सिंग ने कहा कि प्रदेश की हर परिवार को चट उपलब्द करवाने के लिए सरकार हाउसिंग फोर आल योजना को लेकर आई है इस योजना के जरिये हर उस परिवार को अपना मकान उपलब्द करवाया जाएगा जिसके पास रहने के लिए चट नहीं है खेल मंतरी संदीफ सिंग गरामिड दोरों के दोरान लोगों की समस्याई सुन रहे थे इस मौके पर उन्होंने गाव इसाक वे जल बेड़ा सहीत कई गावों का दोरा करके लोगों की समस्याई सुनी उन्होंने गाव इसाक में खरीद के अंदर के शेश निर्मान कारे को पूरा करने की रिपोर्ट तैयार करने के निर्देश अधिकारियों को दिये इसके साथ ही गरामिन को आश्वाशन दिया कि गाव में जल्द ही मंदरेगा का कारी शुरू करवाने के साथ साथ आयुषमान कार्ड, राशन कार्ड और बीपियल कार्ड जैसी मांगों को प्रात्मिक्ता के अधार पर हल किया जाएगा उन्होंने गाव जल्बेडा के कमुनिटी सेंटर में शेश निर्मान पूरा करने के लिए पांच लाख रवेका नुदान देने की गोशना की इससे पूर सिचाई विभाग के रेस्था उसमें आईजित कारी करम में दर्जनों लोगों ने मुखे मंतरी मनोहरलाल के नेतरतों में आस्तावेक करते हुए भाजपा में शामिल होने की गोशना की जिने खेल मंतरी संदीप सिंग ने पार्टी में शामिल करते हुए का कि सभी लोगों को मान सम्मान दिलवाने की जिम्मेदारी उनकी है खेल मंत्री ने बताया कि सरकार द्वारा शुरू की गई विभिन आवास योजनाओं को सम्मिलित करके सभी के लिए आवास विभाग नामक एक विभाग स्थापित किया जाएगा घर की मुनम्मत के लिए दी जाने वाले डॉक्टर बियार अमेट कर आवास नवीनी करन योजना सही सभी योजनाओं के जरीए हर व्यक्ति तक छट पहुंचाई जाएगी उन्होंने का कि ठेकेदारों के चुंगल से बेरोजगार युवाओं को बचाने के लिए सरकार ने निगम पोर्टल शुरू किया है जिसे परिवार पेचान पत्र से जोड़ा जाएगा इससे सरकार को उनमे रोजगार युवाओं का डाटा उपलब्द हो पाएगा जिनें सही में परिवार की आर्थिक हालत के चलते रोजगार की जुरूरत है ऐसे युवाओं को आविदन करते ही सरकार प्रात्मिक्ता के अधार पर रोजगार उपलत करवाएगी इस मोगे पर ग्रामणों की तरफ से जो समस्याय रखी गए उनके समधान के लिए तुरंत अधिकारियों को निर्देश केल मंतरी की तरफ से दिये गए निगम रेट हो चुका है और निगम रेट के अंदर जो हमारी निगम एप है उसके उपर आप अपरेल से जो जिनों ने कहीं जौब अभी तक जिनों लाइफ में नहीं की वो कर सकते हैं उसके इसाब से जो आपके परिवार की इंकम है पहले क्या होता था मारे माने मुखह मन्तरी जी का वीजन यी है पहले ये होता था कि एगर कोई डी सी डेक पे है उसकी जमीन भी है उसके घर में खेती बाड़ी भी है नंगर भी है तो भी उसको DC रेट रख लिते थे और उसकी घर की इंकम भी होती थी और उसको DC रेट पर रखके भी उसको नोकरी नहीं करता था सेलरी मिलती थे अब ये चीज नहीं होगी ये चीज जिसको जुरूरत है इसके परिवार को जुरूरत है उसको मिलेगी इसका बहुत लाब भी होगा और जो लोग इसका खबर नाम रहने के लिए प्योवा से अभिशेक पूर्णिमा के रिपोर्ट